बड़ी खबर ये है कि यूकरेन की राजधानी कीव में एक बड़ा धमाका सुनाई दिया है ये उस बिल्डिंग के तस्वीरे हैं जहां धमाका हुआ है और इन तस्वीरों को देखे काफी दुआ है इस वक्त धमाके के बाद और ये धमाका यूकरेन की राजधानी कीव में बताया जा रहा है एक वीडिंग के एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है इस वक्त चतीग्रस निखाया जा रहा है क्या ये किसी missail से हमला हुआ है किस तरह की जानकारी है इस वक्त जो इनिशल डिपेze आ रही है शुदवाती जानकारी जो आ रही है उसमें सिर्फियरे सामने राजधानी युक्रेन की की उसकी एक बिल्डिंग के एक हिस्से को श्टति ग्रस बिखाया जा रहा है और वहां पर ये धमाका हुआ है अब से कुछ देर पहले करनल दानवीर मेरे साथ में स्टूडियों में क्या किस तरह का दमाका आपको लग रहा है कोई जैसे यह बैटर इस्ट इन हो रही है उक्रेनियन स्नाइपर्स जरूर पॉजिशन लिये होंगे हाई राइस के उपर और कहीं न कहीं हो सकता है कि उस तरीकी की गतिविती रशियंस को नजर आई हो तो ये टैंक का डारेक्ट हाई-इस्प्लोजिफ फायर भी हो सकता है और यहां को पॉजिशन लिए और उसको न्यूट्राइज करने के लिए टैंक से डारेक्ट इस इलाके इस बिल्डिंग को किया गया है उस कमरे के अंदर की बी तस्वीरे सामने आई है करना दानवीर जहां पर यह धमाका हुआ यह देखिए यह तस्वीरे के अंदर की हैं जहा जाया जारा है उस बिल्डिंग का उन अस दिर को प्रोस्त अफजाले दिर का इन फैक्ट यह वो कमरे के साथ वाला को ऐसा कमरा है क्योंकि जिस कमरे पर डारेक्ट होगा वहां तो एक दम ब्लैक आउट हो जाएगा बहुती इमेंस एक्स्प्लोजिए लोगा अगर आप उस जाया क्या इस वीडियो को आप सुनिए इसमें के आवास भी आरी जुसरी ब्लीडिंग से इसे एक्सिर्ड गीया के ए जब यह धामाका देखे किस तरह से दो में यह melee ने किस तا ले मैं दो गहां तona यह एक रिहाइशी इलाका नजर आ रहा है यूकरेन की राजधानी कीव का और इस रेजिदेंशल बिल्डिंग में यह धमाका हुआ है और लोक पहले ही काफी देशत में करनल दानवीर सब्वेज में प्रेंड स्टेशन में जाकर पना ढूंड रहे हैं अपने आपको बचाने की कोशिश कर रहे हैं इस बीच मैसेज बिल्कुल साफ है करनल दानवीर की यहां रहना सुरक्षित नहीं है और यह जो महिला जिसकी अवाज हम सुन रहे हैं यह कितनी देशत में है क्या कह रही है अफ़कोर्स वो समझ में नहीं आ रहा लेकिन बहुत भारी देशत में लग रही है वो और इट इस क्वाइट सर्प्राइजिंग की जब सब लोग इवैकुएट करके शेल्टर में चल कर रहे हैं यह क्या कहानी है यह तो नहीं मालूम लेकिन बड़ी गंभीर सिती है जो देखने में हमको समझ में आ रहा है इस रियाशी बिल्डिंग के कम से कम पांच फ्लोर साफ तोर पर शतिगरस नजर आ रहे हैं और उमीद हमें यही है कि यहां से लोगों को पहले ही निक हैं कि हमने गुटने नहीं टेक हैं लेकिन हाला जो है नजर आ रहे हैं सब को देखें जैसा कि आप बता रहे हैं कि यह बिल्डिंग मोस्ट प्रॉबिली ऑलरीडी इवैकुएटिड है तो यहां पर जिम्मेवारी जो भी कोई अथॉरिटीज होंगी लोकल अथॉरिटीज होंगी उन्होंने इनिशेटिव लेके इवैकुएशन किया होगा और अगर यह बिल्डिंग फुली इवैकुएटिड है तो यह एक तरफ इशारा यह कर रही है कि इस इवैकुएटिड बिल्डिंग का इस्तेमाल शायद यूक्रेनियन फोर्सेज सर्वेलेंस के लिए या स हमाके की यह तस्वीरें हैं कम से कम पांच फ्लोर इस इमारत के शती ग्रस्थ हुए हैं और लोग पूरी तरह से दहशत में जिस तरह की इस वीडियो पर आवाज आ रही है उस ओरत की जिसने यह वीडियो शायद बनाया है कांपे हुए हैं लोग उन्हें नहीं पता कि कौन सी जगा आज सुरक्षित है युक्रेन में युक्रेन की राजधानी में कहां वो जाएं पना लें और अपने आपको अपने परिवार को अपने समान को अपनी लोगों को बचाएं यह वार जोन है और युद्ध की स्तिती लगातार गंभीर होती जा रही है आज तीसरा दिन है इस युद्ध का दो तस्वीरे आपके सामने आ रही है युद्ध यह जो धमाका हुआ है उस बुल्डिंग की तस्वीरे हैं बाहर से और अंदर से भी आप देखिए एक वीडियो सामने आया है शायद किसी पॉर्मर डिप्लोमाट पिनाक रंजन चक्रवर्टी जी के पास चलते हैं वो भी हमारे साथ लगातार लाइफ जुड़े हुए है पिनाक रंजन जी यह देखिए तस्वीरे जिस तरह की आ रही है यह जिसे बोलते हैं कि नाइट मेर है और थोड़े देर पहले जब हम के अपने लीडर हों कि यह बात सही है कि उसी विदेश से कुछ सहायता मिटेगी पर मुझे तो लगता है कि जो भी इनको इस हद तक पहुंचाया है इस मकाम तर पहुंचाया है वो सब अब रेजलूशन बास कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले तो कहां तक हम आपके साथ कर हैं अब उनको बली का बकड़ा बना दिया है अब युक्रेम के सामते यह सवीरे आप दिखा रहे हैं कि यह नाचरली यह सब को पहुंच है क्योंकि यह सिविलियन बिल्डिंग्स है सिविलियन थार्गेट्स है अब किसलिए हुआ है तो हमारे जो पहले स्पीकर थे उन्हो तो रुपने वाला नहीं लोने कीव पर हब्जा करना है यह को रोटे प्रोटे नास आत यह रहे कि बातचीत का भी प्रस्ताव दिया गया है क्यों नहीं सीजफायर करके बातचीत के मतनब अगर वो फूनों बक्स बैठके मुझे लगता है कि यह जो डैमेज है जो हुमन मि प्रस्ताव है लेकिन पुतिन कह रहे हैं बातचीत होगी तो मेरी शर्तों पर होगी और सबसे पहले यह होगा कि जिलिंस्की हटेंगे अपने पद से तो ऐसे में बातचीत कहां संभव है इसके बारे में चर्चा करेंगे इस बीच बड़ी ख़बर जो आ रही है वो यह है क यूकरेन ने कहा है कि दुनिया रूस को अलग थलग करें रूस युद्ध का गुनागार है लगातार यूकरेन की तरफ से यही कहा जा रहा है कि इस युद्ध का गुनागार रूस है और यूकरेन के विदेश मंतरी ने ये बयान जारी किया है और साथी कहीं न कहीं अपील कि दुनिया रूस को अलग ठलग करें नहीं तो रूस यूहीं आगे बढ़ता जाएगा मेरे साथ जुड़ रहे हैं लाइव यूक्रेन की राजदानी कीव से और इससे पहले कि मैं यूक्रेन के फॉरन मिनिस्टर के इस बयान के बारे में बात करूं प्रणे ये जो तस्वीर के आ रहे हैं ये दिल देहला देने वाले हैं की एक रेजिदेंशल बिल्डिंग की तस्वीरें हैं उसे क्या ध्वस्त करने की कोशिश की गई है क्या खबर है देखिए रात को जो है विसाइल हमले भी हुए हैं इसके अलावा टार्गेटेट जो बॉम्बिंग है वो भी हुई है कीव के अंदर और ऐसे में ये जो तस्वीर दिमित्री कॉलेबन ने ट्वीट की है जो उक्रेन के विदेश मंतरी है वो यही दिखाती है कि एक रेसिद मंतराले ने भी अब से करीब 15 मिनिट पहले जो रूसी रक्षा मंतराले की तरफ से ब्रीफिंग की गई उसके अंदर ये कहा गया कि उन्होंने भारी नुकसान पहुंचाया है टार्गेटेट प्रिसिशन स्ट्राइक की गई हैं की समेत कई इलाकों के अंदर और खासतर पर मिलिटरी इंस्टॉलेशन जो हैं जो सैनिक ठिकाने हैं उनको निशारा मराते हुए रूस ने कारेवाई की है और जो पॉरंड मिनिस्टर का बयान आया है प्रने उसके बारे में बात कर लेते हैं वो कह रहे हैं कि दुनिया रूस को अलग थलग करे क्योंकि इस यूद का ग करने में लगी है इसी दिखाने में लगी है कि दुनिया का समर्थन उनके पास में हैं वो दुनिया से गौहार लगा रहे हैं लेकिन जो वास्तिविक सिती है प्रिती जमीन पर जो सिती है उसमें फिलहाल यूकरेन और यूकरेन के लोग यूकरेन की सेना अलग थलग और अकेल एक operation को अंजाम दिया जिसमें बेलरूस की तरफ से भी है क्राइमिया की तरफ से भी है और डानबास का जो पूरा इलाका लोगांस और दानियास का है उसके साथ भी जो रशन फोर्सेज है वो आगे बढ़ी है तो यह जो पूरा इस्टर्न सेक्टर है वो तो था ही साही लेकि नौर्धन और जो साथन सेक्टर है उससे भी रशन कारवाई शुरू हुई है केवल वेस्टर्न साइड फिलहाल खुली है चूंकि वो पोलेंड से या स्लोवाकिया से या हंगरी से लगती है इस कारण से वहीं से लोग निकलने की कोशिश भी कर रहे हैं लेकिन उसमें भी खासी मुश्किलें आ रही हैं और मैं आपको बता दूँ कि कई चात्र जो है वो अभी अभी हमें जानकारी मिली है कि कई चात्र कल रात वहां पहुंचे थे रॉमानिया के रास्ते पोलेंड के रास्ते बाहर निकलने के लिए लेकिन वो भी फिलहाल फंसे हुए हैं लिवा पर बॉर्डर के लाके तक पहुंचे और आप पोशिचें चल रही है कि किसी तरीके से ये लोग बॉर्डर क्रॉस कर सकें ये कहना है यूक्रेन का आगर आप हमारे नागरिक हैं तो पीली पटी बांदे अपने बाए हाथ पर और उसी से आपकी पहचान होगी कि आप यूक्रेन के नागरिक है लेकिन सबसे बड़ी अपडेट इस वक्त देखिए आपकी स्क्रीन पर है दो तस्वीरें है उस शतिगरस्ट इमारत की जिस पर हमला हुआ है कहा जा सकता है ये एक रेजिडेंशिल बिल्डिंग है बाहर की तस्वीरें उस इमारत की और अंदर उस कमरे के भी तस्वीरें आई है जो जिसमें explosion नज़र आया वो धमा का नज़र आया और लोगों को सुरक्षित जगह तक पहुचाना इस वक्त शायद जिम्यदारी किसी की नहीं है अपने हाथ में आपकी सुरक्षा है निकल लीजिए अगर आप सुरक्षित नहीं कर रहें अपनी बिल्डिंग में तो कहीं न कहीं लोग छुपे हुए हैं भारतिये चात्र जो ह हैं वो भी लगातार कोशिश करें की बॉर्डर तक पहुचे लेकिन ग्रे मंत्रा ले जहां तक नागरेकों का सवाल है प्रिती जैसे मैंने आपसे कहा कि लोगों को बाम शेल्टर्स में जाने की लिए कहा गया है जैसे साइरन बचते हैं तो भी जो आसपास के बाम शेल्ट के साथ अपने पैट्स के साथ में बिचोना डालके पूरी रात लोगों ने वहां बिताई है लोग एक तरीके से वो अस्थाई घर बना हुआ है इस समय लोगों का क्योंकि लोग डर में हैं खौफ में हैं और उस मेट्रो स्टेशन के बाहर ना केबल जो फोर्स हैं और बलक अपने आपको फिलहाल उन्होंने वहां रखा हुआ है और जहां तक यह पहचान की बात आपने बताई हमने यह देखा कि कई जगा पे पुलिस और जो सेक्यरिटी आफसर्स हैं वो लगातार लोगों से रेंडम चेकिंग कर रहे हैं क्योंकि अगर आप देखें जलैंसकी की तरफ से बयान भी आया और लगातार यूक्रीन के अधिकारी यह दावा कर रहे हैं यह कह रहे हैं कि कई सबोटाज ग्रोप हैं जो की बेस बदलकर यानी यूक्रीनी सैनिकों के कपड़े पहन कर और जो रूसी सैनिक हैं वो अंदर दाखिल हो रहे हैं अंदर कारेवाई को अंजाम दे सकते हैं और ऐसे में लगातार सब की पहचान करने की कोशिश की जा रही है जो भी मेट्रो स्टेशन में जाता है या किसी ऐसी जगा पे जाता है सुरक्षाबल जो हैं वो लोगों के घर नौक करके भी लोगों से पूछ रहे हैं आपके घर कोई ऐसा आवेक्ट कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी पहुंचने के लिए कहा गया कि सुरक्षित जगा पर पहुंच जाएं तो इस तरीके की अफरात अफरी आशंका डर और और सुरक्षा एहतियात के जो भी मुकमल इंतजाम कोशिश हो सकती है वो करने की की जा रही है प्रणे इस वक्त हर को यही कह रहा है कि आप सुरक्षित रहे हैं मैं मानती हूँ कि यह कहना बहुत आसान है लेकिन उन लोगों को क्या जो इस वक्त देश्चत में हैं और यूकरेन में मौजूद है की जो यूकरेन की राजधानी है वहां की तस्वीरे हमने आपको दिखाई ABP News आपको रखे आगे